इस वीडियो का टॉपिक है Inverted Hammer candlestick pattern, जो एक बुलिश रिवर्सल candlestick pattern है। जब मार्केट स्ट्रॉन्ग डाउन ट्रेंड में चल रहा होता है तब आपको Inverted Hammer candlestick देखने के लिए मिल सकते हैं। मार्केट जब uptrend में होता है तभी आपको इस तरीके का candlestick देखने के लिए मिलता है, बट यहाँ पे जब uptrend में बनते हैं तो हम इसे shooting star candlestick बोलते हैं। जब मार्केट डाउन ट्रेंड में चलता है तो हम इसे Inverted Hammer candlestick बोलते हैं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी किस तरीके से आप लाइव मार्केट में इन्वर्टेड हैमर कैंडल को आइडेंटिफाई करके एक हाई प्रोबेबिलिटी ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं। Inverted Hammer कैंडल जो दिखने में हैमर कैंडल की तरह है, बट इसकी बॉडी नीचे है और वीक ऊपर है। अगर आप Inverted Hammer कैंडल को ट्रेड कर रहे हो तो आपको कुछ चीजें ध्यान रखना है। मार्केट यहाँ पे लगातार डाउन ट्रेंड में होना चाहिए और मार्केट यहाँ पे लगातार बियरिश कैंडल बनाना चाहिए। और मार्केट अगर यहाँ पे Inverted Hammer कैंडल बनाते हैं तो आपको देखना है कि Inverted Hammer कैंडल की पहली वाला जो कैंडल है उसकी ऊपर ही जो कि Inverted Hammer कैंडल को क्लोज होना है। और Inverted Hammer कैंडल की प्रीवियस जो कैंडल है वो कोई भी कैंडल किसी का हाई को ब्रेक नहीं करना चाहिए। और Inverted Hammer कैंडल जो यहाँ पे बना है उस Inverted Hammer कैंडल की जो वीक है उस वीक को अगर कोई एक बुलिश कैंडल यहाँ पे ब्रेक कर देते हैं तो आप यहाँ पे बाई पोजीशन बना सकते हैं और इस Inverted Hammer कैंडल के नीचे आप स्टॉप लॉस लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मार्केट बहुत ही अच्छा खासा यहाँ पे मोमेंटम किया और मार्केट यहाँ पे प्रीवियस जो स्विंग हाई बनाया था उस हाई तक मार्केट ने यहाँ पे मोमेंटम किया। तो आप यहाँ पे नीचे स्टॉप लॉस लगा के इस स्विंग हाई तक अपना टारगेट को लगा सकते हैं। मार्केट ने पहले भी यहाँ पे दो Inverted Hammer candlestick बनाया था, बट यहाँ पे कोई भी कैंडल इस दोनों Inverted Hammer कैंडल की जो वीक है उसको ब्रेक नहीं कर पाया। अगर यहाँ पे कोई एक बुलिश कैंडल ये दोनों Inverted Hammer कैंडल की वीक को ब्रेक कर देता तो मार्केट का यहाँ पे सेंटीमेंट चेंज हो सकते थे, बट यहाँ पे कोई भी बुलिश कैंडल यहाँ पे ब्रेक नहीं किया। जब तक कोई भी bullish candle Inverted Hammer कैंडल की जो वीक है उसको अगर ब्रेक नहीं करता है तो तब तक आप अपना पोजीशन को नहीं बनाइए, क्योंकि यहाँ पे अगर आप पहले ही अपना पोजीशन को बनाएंगे Inverted Hammer कैंडल को देख के तो आपका लॉस होने का चांसेस यहाँ पे बढ़ जाएगा और आपका लॉस हो सकते हैं। स्टॉक मार्केट को लगातार सीखने के लिए Market Ki Sahi Gyan यूट्यूब चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब करें।